गुड मॉर्निंग और आज हम लोग जो है फिर से शुरू करते हैं, ये डेली डोज है। आज 6 मई 2021 के कुछ अच्छे टॉपिक्स और क्वेश्चंस को देखेंगे। आज जो है सारे क्वेश्चंस और टॉपिक्स जो ले रहे हैं वो लगभग लगभग करंट बेस्ड है और थोड़ा सा और भी चीज़ों को इम्प्रूव करना चाहते हैं ताकि जो लोग प्री और जो मेंस भी दें उनको यहीं से जो है पर्याप्त डेटा मिल जाए। तो आज जो हम लोग 50 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो इसको थोड़ा सा जो है ना इसमें जल्दी कोशिश करेंगे इसको निपटा दें, है ना। और मुझे भी कहीं जाना है और आज काफ़ी व्यस्त दिन था तो उस व्यस्तता के चक्कर में थोड़ा सा लेट हो गया। तो हम लोग आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हम लोग उठाते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं कि हिट रिफ्रेश, तो हिट रिफ्रेश पुस्तक के लेखक कौन है? हिट रिफ्रेश पुस्तक जो है उसके लेखक है सत्य नडेला। सत्य नडेला कौन है, कैसे हैं, ये सबको मालूम ही होगा। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं अभी सत्य नडेला, भारतीय मूल के हैं, तो ये काफ़ी जो है वो नाम में है। अभी हाल फिलहाल बिल गेट्स और लिंडा गेट्स दोनों ने डाइवोर्स लिया है, तो इस हिसाब से भी जो माइक्रोसॉफ्ट है ये कंपनी चर्चा में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो से संबंधित कुछ खास इंफॉर्मेशन है। जैसे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो जो है वो लैंडलॉक्ड कंट्री नहीं है, उसका एक बहुत छोटा सा हिस्सा जो है समुद्र से ही मिलता है, वो अलग है, इसको एक मैप में देख लेंगे। यहाँ पर क्या है, इन्होंने बोला है कि अब वो इबोला फ्री हो गए हैं, अब वहाँ पर इबोला का कोई केस नहीं है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में। और जो इबोला है ना, इसका पूरा नाम है इबोला हेमोग्राफिक फीवर। देखिए ये खतरनाक क्यों है, क्योंकि इसमें जो फैटिलिटी रेट है, यानी कि इसमें जो इसकी जो मारक क्षमता है इबोला की, लगभग 50% है। कई जगह पे 20 से 90% है, लेकिन एवरेज माने तो 50% है ही ये। क्योंकि अगर किसी 100 आदमी को इबोला होगा तो उसमें ऐसा मानते हैं कि कम से कम 50 लोग की उसमें डेथ हो जाएगी। तो इसलिए ये इबोला जो है वो इतना खतरनाक है। और इबोला जो एक नदी के नाम पर ये जो है इसका नाम है इबोला वायरस। अब हम लोग देखते हैं एक पुटोला नाच। पुटोला नाच जो है अभी चर्चा में है, हाल फिलहाल चर्चा में है। ये पपेट्री है। पपेट्री का मतलब ये है कि इसमें कठपुतलियों का नाच दिखाते हैं। ये असम में खास करके है। ये पुतुल का जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है डॉल यानी गुड़िया। और यहाँ पे जैसे बिहार में आप देखेंगे कई सारे नाम होते हैं पुतुल से संबंधित, है ना। पुतुल का मतलब होता है गुड़िया, प्यारी सी गुड़िया होती है ना, उसका नाम होता है पुतुल। और पपेट जो होता है आ, बंगाली वर्ड है, और नाच का मतलब होता है डांस। तो पुटोला नाच जो है वो असम में खास करके अभी काफ़ी फेमस हो रहा है। और इसमें जो खासियत इसकी ये है कि इसमें ये कोविड को लेकर जागरूकता फैलाएंगे। कोविड से संबंधित जो जागरूकता होगी वो पुटोला नाच के जरिए वो फैलाएंगे। तो इसमें और काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी हम आगे डिस्क्रिप्शन में नहीं जाएंगे क्योंकि इसे अंदर घुस के क्वेश्चन शायद ही पूछे।
चार नंबर पर पहुंचते हैं आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर ने क्या किया है तो दृष्टिबाधित लोगों के लिए स्पर्श घड़ी विकसित की है। स्पर्श घड़ी है वो आईआईटी कानपुर ने विकसित की है। किसके लिए? जो लोग देख नहीं सकते हैं उनके लिए। पांचवा नंबर हम लोग देखें खास करके एलजी। एलजी का मतलब होता है लाइफ्स गुड, एक कंपनी है, काफ़ी अच्छी कंपनी है ये। तो ये स्मार्टफोन कारोबार को ये बंद कर दे रही है अपनी, अब ये स्मार्टफोन कारोबार से ये हट रही है ये कंपनी एलजी। छठा नंबर का हम लोग क्वेश्चन देखें तो उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान से संबंधित जो खास चीज़ है वो ये है कि पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2030 की मेजबानी कौन करेगा? तो ये करेगा उज्बेकिस्तान। सातवां नंबर का क्वेश्चन देखें तो एडवर्ड हेगर ये बने हैं स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री। आठवें नंबर पे हम लोग आते हैं, नाम देखते हैं, बड़ा फेमस रहा है अभी, दिग्विजय सिंह झाला। तो ये इनका डेथ हो गया है। दिग्विजय सिंह झाला कौन थे? तो दिग्विजय सिंह झाला जो है वो भारत के पहले केंद्रीय पर्यावरण मंत्री थे। हाल फिलहाल इनका डेथ हुआ है तो इनका नाम जो है वो चर्चा में रह रहा है। सुपारी पालन पुस्तक के लेखक कौन है? सुपारी पालन पुस्तक के लेखक है शैलेंद्र जोशी। दसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जसपाल सिंह, ठीक है ना। जसपाल सिंह जो हैं इनको इंडिया इंडियन अचीवर्स 2021 अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है, तो इसलिए जसपाल सिंह जो है वो चर्चा में आ गए हैं। फिर हम लोग अगला क्वेश्चन को देखते हैं, ग्यारह नंबर पे चलते हैं, लंदन। लंदन में जाते हैं तो विश्व शहर सांस्कृतिक मंच 2021 सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा ये लंदन शहर। विश्व शहर सांस्कृतिक मंच 2021 कौन करेगा इस सम्मेलन की अध्यक्षता? तो ये करेगा लंदन। बारहवें नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, तो राजस्थान। तो राजस्थान देखो, देश का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट स्थापित किया गया है। कहाँ पर? तो राजस्थान में। देश का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट स्थापित किया गया है। कहाँ किया गया है? तो राजस्थान में। हम लोग जानते हैं कि दो स्टेट भारत के हैं ना, जहाँ पे सूरज की रोशनी बहुत तेज पड़ती है और लगभग साल के सभी दिन पड़ती है। एक आध दो दिन को छोड़ सकते हैं क्योंकि उस दिन फॉग रहता है, लेकिन साल के सभी दिन वहाँ पे तीखी धूप पड़ती है। तो वहाँ पर जो है ये देश का पहला कृषि आधारित सोलर प्लांट जो है स्थापित किया गया है। तेरह नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं, पाँच करोड़ से अधिक वार्षिक कारोबार वाले व्यापारियों को छः अंकों का एच एस एन कोड प्रस्तुत करने को कहा है। ठीक है, चौदह नंबर पे हम लोग आते हैं, सुशील चंद्रा भारत के चौबीसवें चुनाव आयुक्त बने हैं। ये नाम एकदम आ, देख लीजिए। और सुशील चंद्रा जो है वो सीनियर आईएएस अधिकारी हैं और इनका कार्यकाल कब तक रहेगा ऐसा भी पूछा जा सकता है, लेकिन ऐसा पूछे जाने की संभावना काफ़ी कम है।
पंद्रह नंबर पे हम लोग आते हैं, आंध्र प्रदेश के ऊपर है ये। आंध्र प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को साहित्य के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए कलिंग रत्न सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है। हो सकता है जिस समय आपको आपका एग्ज़ाम हो उस समय वो ये जो है राज्यपाल ना रहे, फिर भी जगह खाली रखिए, कोई भी बदलाव आता है तो वहाँ लिख देने के लिए। अगर तीन चार महीने के अंदर एग्जामिनेशन होता है तो उम्मीद तो है कि यही राज्यपाल होंगे और ज़्यादा घुमा फिरा के क्वेश्चंस को तो नहीं पूछा जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, कोलंबो से संबंधित न्यूज़ है ये। सत्रहवीं बिमस्टेक मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किया जाएगा कोलंबो में। बिमस्टेक हम लोग जानते हैं कि कौन किस तरह का संगठन है, ये खास करके जो सार्क है उसके बजाय अब बिमस्टेक पर भारत काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रहा है। सत्रह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, नासा के चंद्रा वेधशाला ने यूरेनस ग्रह पर एक्स रे किरणों के उत्सर्जन का पता लगाया है। अठारहवें नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, महाराष्ट्र में हापुस आम होते हैं, काफ़ी अच्छा होता है हापुस आम, तो इसको जीआई टैग जो है वो प्रदान किया गया है। उन्नीसवें नंबर टॉपिक पे आते हैं, चार परसेंट भारतीय रिजर्व बैंक चार परसेंट है ना, ये चार परसेंट है वो भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत एक अप्रैल 2021 से अगले पाँच वर्ष के लिए मुद्रास्फीति का लक्ष्य रखा गया है कि भाई मुद्रास्फीति जो है ना वो चार परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा। यानी कि ये देखिए कि आपके पास अगर सौ रुपया है तो उसकी वैल्यू एक साल के बाद कितनी हो जाएगी, ठीक है, यानी महंगाई जो बढ़ेगी उसके अनुपात में कितना हो जाएगा। तो ये लक्ष्य रखा गया है कि भाई एक सौ रुपये की वैल्यू एक सौ चार रुपये से ज़्यादा नहीं होगी, इस तरह का लक्ष्य रखा गया है। बीसवां नंबर पे हम लोग आए, पश्चिम मध्य रेलवे जोन पूरी तरह विद्युतीकृत हो विद्युतीकृत हो गया है। इक्कीसवें नंबर पे आए, नेपाल में संपन्न साउथ एशिया वुशु चैंपियनशिप में भारतीय खिलाड़ी अनिया मिथुन ने स्वर्ण पदक जीता है। बाईसवें नंबर पे हम लोग आए, यूनेस्को जो है वो पब्लिश्ड करता है world in two thousand thirty public survey report, ठीक है ना। यूनेस्को जो है उसने पब्लिश किया है वर्ल्ड इन 2030 है ना, इस ये पब्लिक सर्वे रिपोर्ट 2030 में वर्ल्ड का क्या होगा, किस तरह का होगा, ये पब्लिक सर्वे रिपोर्ट यूनेस्को ने पब्लिश किया है। तेईसवें नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित प्रतिष्ठित निशानेबाजी कोच के कोच थे, तो ये थे संजय चक्रवर्ती। चौबीसवें नंबर पे आए, तीन सौ बहत्तर बिलियन डॉलर, भाई क्या हुआ ये, तो नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्वास्थ्य सेवा उद्योग 2022 तक होगा।
भाई देखो, ये जो स्वास्थ्य है ना, ये तो बिजनेस है, ठीक है ना। तो अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप कभी भी ज़्यादा अंग्रेजी दवाइयों पर रिलाई मत करिए, डेली एक्सरसाइज करिए, टाइम से स्टडी करिए, टाइम से सोइए, टाइम से जगिए, क्योंकि तीन सौ बहत्तर बिलियन डॉलर जो होगा ये उद्योग होगा 2022 तक। भाई मिलियन बिलियन ट्रिलियन का आपको हिसाब किताब पता होगा, ये बहुत ह्यूज राशि है, ठीक है ना। कभी भी इन दवा कंपनियों के झांसे में नहीं आइए। पच्चीसवें नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। ब्रिटेन, इसका एक जगह है कॉर्नवेल, वहाँ पर जो है जून 2021 में होने वाले सैंतालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता करेगा ब्रिटेन। ब्रिटेन अध्यक्षता करेगा जी सेवन के सैंतालीसवें एपिसोड का, ये होगा ब्रिटेन के कॉर्नवेल में। छब्बीसवें क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। आयुर्वेद पर्व 2021 का आयोजन उड़ीसा में किया गया। सत्ताईसवां नंबर है, 4 से 12 अप्रैल 2021 के बीच बांग्लादेश ने शांतिर अग्रसेन 2021 नामक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास आयोजित किया है। अट्ठाईसवें क्वेश्चन पे आते हैं। ओडिशा, ओडिशा ने क्या है तो ओडिशा ने महेंद्रगिरी को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है, ठीक है ना। बायोस्फीयर रिजर्व बन ही जाएगा महेंद्रगिरी, काफ़ी अच्छी जगह है, आप एक बार घूम के आइएगा। उनतीसवां नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस, ये दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस जो है ना वो चौदह लेन वाला एक्सप्रेस वे है। तीसवां नंबर क्वेश्चन पे के ऊपर आते हैं तो देखते हैं ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 में शीर्ष पर है, यानी ऐसा देश जहां पे जेंडर्स में गैप नहीं होता है उसमें शीर्ष पर है आइसलैंड। आइसलैंड में किसी किस्म का भेदभाव नहीं होता है, जरा भी भेदभाव नहीं है। आप लड़का हैं लड़की हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। दूसरा देश है फिनलैंड और तीसरा देश है नॉर्वे। आइसलैंड कहाँ है? एकदम टॉप पर है। तो देखिए एक चीज़ आप देखेंगे कि जो देश जितना ही विकसित है ना, वहाँ महिलाओं के साथ उतना ही कम भेदभाव होता है, एकदम शून्य के बराबर जहाँ भेदभाव होता है ना वो जगह एकदम हमेशा टॉप पर रहेगा। तो भाई क्या करना है, महिलाओं की इज्जत करेंगे तो डेवलपमेंट दिखेगा, वो सिग्निफिकेंट होगा। इकतीसवां नंबर क्वेश्चन देखें तो जानवरों के लिए कोविड टीका, जानवरों के लिए कोविड टीका जो रूस में दिया जा रहा है, ठीक है, रूस ने इसको डेवलप किया है। बत्तीसवें नंबर पे हम लोग आए तो चीन ने ईरान के साथ 25 वर्ष के लिए रणनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है ना। भारत और ईरान के रिश्ते हमेशा से अच्छे रहे हैं, बट अभी हाल फिलहाल जो अमेरिका के जो प्रतिबंध और बाकी जो इशूज़ हुए उस उसी इशूज़ के कारण जो है ये मामला अभी थोड़ा सा खटाई में पड़ गया है। चलिए तैंतीस नंबर पे हम लोग आते हैं।
तैंतीस नंबर में हम लोग देखते हैं कि 800 करोड़ नेपाली रुपया भारत नेपाल को सहायता अनुदान के रूप में प्रदान करेगा। 800 करोड़ नेपाली रुपया जो है वो भारत देगा नेपाल को सहायता अनुदान के रूप में, ताकि नेपाल के साथ जो है भारत के अच्छे रिलेशन जो है वो मेंटेन हो सकें। वैसे आप तो जानते हैं कि प्रचंड दहल वाला मामला अभी नेपाल में काफ़ी है और एंटी इंडिया सेंटिमेंट्स जो है ना उसको जगा के कई सारी पॉलिटिकल पार्टी अपनी राजनीति चमकाने पे लगी हुई रहती है। तो ये अभी भारत के लिए खतरे की घंटी है। तो नेपाल को तो कम से कम अपने पाले में रखना ही चाहिए, अन्यथा वो चाइना के पाले में चला जाएगा तो एक नई सरदर्दी पैदा हो जाएगी। चौंतीसवें नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। तीस जून 2021 इसको क्या है, आधार पैन से जोड़ने की आखिरी समय सीमा है। पहले इकतीस मार्च 2021 थी, लेकिन अब उसको बढ़ा दिया गया है। तीस जून 2021 तक ये डेट दी गई है कि भाई आप आधार को पैन से आप जोड़ लीजिए। पैंतीसवें नंबर पे आएंगे भुवनेश्वर। तो भुवनेश्वर में क्या हुआ भाई, तो पहले वर्ल्ड स्किल सेंटर का उद्घाटन हुआ है। कहाँ हुआ है? भुवनेश्वर में। छत्तीसवें नंबर पे हम लोग जाएं तो अब देखिए जो एक भारतीय है ना, वो पर साल पर ईयर अपने खाने में से एक भारतीय एक व्यक्ति 50 केजी खाना को बर्बाद कर देता है। ये काफ़ी बड़ा अमाउंट है। यानी टोटल हम लोग देखें तो 931 मिलियन टन फूड जो है वो वेस्ट हो जाता है एक साल में। कितना? 931 मिलियन टन जो है फूड वेस्ट हो जाता है। कितना? तो एक साल में 50 केजी एक आदमी अपना फूड वेस्ट कर देता है। तो ये काफ़ी बड़ा डेटा है। अगर इसको हम लोग अगर इसको मैनेज कर पाएँ, जैसे हमें तो बिल्कुल थोड़ा भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, तब काफ़ी लोगों को हम लोग खाना उपलब्ध करा पाएंगे। सैंतीसवां नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आए, मुंबई टू लखनऊ, ठीक है ना, मुंबई टू लखनऊ एक स्पेशल ट्रेन चली है जिसको सुरेखा यादव ने चलाया है। तो सुरेखा यादव पहली महिला ट्रेन ड्राइवर 2021 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर स्पेशल ट्रेन चला इतिहास रच दिया। ठीक है ना, कहाँ चलाई? तो मुंबई से लेकर लखनऊ तक ट्रेन को लेके आई वो। अड़तीस नंबर पे हम लोग आते हैं। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में एक मिलियन से कम आबादी वाले शहरों में शीर्ष पर शहर रहा। तो पहले शहर पर रहा शिमला, दूसरे पर रहा भुवनेश्वर। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उनचालीसवें नंबर पे हम लोग आए। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में शीर्ष पर शहर रहा। तो यह रहा बंगलुरु पहले नंबर पर रहा, दूसरे नंबर पे पुणे है, तीसरे नंबर पे अहमदाबाद है। अब चालीसवें नंबर पे हम लोग आते हैं। चार मार्च 2021 को जारी Q S world university ranking 2021 में शीर्ष पर विश्वविद्यालय रहा। जो शीर्ष पर रहा वो पहला रहा एम आई टी, अमेरिका का संस्थान है मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान। दूसरे नंबर पर रहा स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय और तीसरे नंबर पर रहा कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय। चलिए अब मुझे एक बात बताइए कि ये जो पहले जो ऊपर से जो तीन जो सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय हैं, क्या ये प्राइवेट संस्थान है या फिर गवर्नमेंट के हैं? ये मुझे कमेंट बॉक्स में जो है वो लिख के बताइएगा, ठीक है ना। ये तीनों संस्थान हैं, क्या सभी प्राइवेट हैं, क्या सभी सरकारी हैं, या इनमें से कौन सरकारी है कौन प्राइवेट है, ये मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। भाई गूगल से सर्च करिए, इजीली आपको निकल जाएगा, ठीक है। इतना आसान तो है आजकल। इकतालीस नंबर क्वेश्चन पे आज हम लोग आते हैं। हुनरू ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 में शीर्ष 10 में एकमात्र भारतीय कौन है? तो एकमात्र भारतीय मुकेश अंबानी हैं, इनकी पोजीशन आठवीं है, ठीक है ना। तो ये पूरे एशिया के सबसे अमीर आदमी हैं ये। बयालीसवें नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, विराट कोहली को देख लेते हैं। 100 मिलियन फॉलोअर वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बने हैं विराट कोहली। 100 मिलियन फॉलोअर हो गए हैं, तो एक मिलियन इक्वल टू कितने होते हैं? 10 लाख होते हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिए 100 मिलियन फॉलोअर इनके हो गए हैं, तो ये कितने पॉपुलर हैं। 43 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। रजनीकांत के ऊपर एक खास न्यूज़ है कि इनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिए जाने की घोषणा हो हुई है 1 अप्रैल को। इनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जाएगा। एक और ख़ास बात है रजनीकांत से जुड़ा हुआ कि इन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई थी, लेकिन अब उन्होंने पॉलिटिक्स से अपना नाता तोड़ लिया है और बोला है पॉलिटिक्स उनके लिए नहीं है। तो उनके पॉलिटिकल पार्टी का नाम क्या था ये हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। साथ में कमल हासन ने भी एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई थी, क्या बनाई थी? मक्कल इतनी नैयम, क्या नाम था, अजीब सा नाम है। तो वो दोनों नाम जो है मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वैसे वो इलेक्शन हार चुके हैं, मे बी कल कमल हासन, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है ना, कि आप इलेक्शन हारे या जीते, लेकिन कम से कम उन्होंने लोकतंत्र में अपनी शिरकत तो की। 44 नंबर पे आते हैं। अब देखते हैं फ़ोन पे से संबंधित बात। फ़ोन पे को हम लोग देखें तो यूपीआई पर 1 बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी बन गई है फ़ोन पे। ये काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि गूगल और बाकी कई कंपनियां इसके कंपटीशन में थी, लेकिन फ़ोन पे सबसे आगे है अभी फ़िलहाल। तो 45 नंबर पे हम लोग आए तो विश्व शहर सांस्कृतिक मंच 2021 सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया, किसने किया? तो ये किया अरविंद केजरीवाल ने। 46वें नंबर पे हम लोग आए तो अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस ये 4 अप्रैल को मनाया गया और इसकी थीम थी दृढ़ता, भागीदारी और प्रगति। ये भागीदारी लिखा हुआ है, ग है ये, भागीदारी और प्रगति। 47वें नंबर पे हम लोग आए, लोकसभा और राज्यसभा टीवी को एक साथ मर्ज कर दिया गया और उसको बना दिया गया है संसद टीवी। इसके चेयरपर्सन हैं सीनियर आईएएस अधिकारी हैं रवि कपूर, इसके चेयरपर्सन बनाए गए हैं। 48वें नंबर पे हम लोग आए, राष्ट्रीय समुद्री दिवस। राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है 5 अप्रैल को और 1919 से जो है ये मनाया जा रहा है। कब? राष्ट्रीय समुद्री दिवस।
उनचासवां क्वेश्चन पे हम लोग आ चुके हैं। फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेज़बानी करेगा, ठीक है ना। फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेज़बानी करेगा तो ये करेगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, दोनों संयुक्त रूप से इसकी मेज़बानी करेगा। पचासवें नंबर पे हम लोग आते हैं। अगस्त 2021 में महिलाओं के लिए होने वाली फैशन प्रतियोगिता मिसेज गैलेक्सी प्रतियोगिता आयोजन किया जाएगा, तो ये किया जाएगा शिकागो में। शिकागो अमेरिका का एक शहर है और इसमें भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी श्रुति चौहान। श्रुति चौहान जो है वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी, ठीक है। तो ये है बेसिक हमारा जो क्वेश्चन है, ये सेना से संबंधित है श्रुति चौहान, तो इसमें ज़्यादा इसमें उलझेंगे नहीं। तो अभी के लिए हम लोग 50 क्वेश्चंस को यहीं डिस्कस करते हैं। आज कई सारे वर्क थे तो इसलिए काफ़ी लेट हो गया, तो कल से कोशिश रहेगी कि ये एपिसोड जल्दी आए। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.